फ्रेंड्स यार हम में से कई सारे लोग Transmitter तो खरीद लेते हैं, लेकिन हमें Transmitter से रिसीवर को बाइंड करना नहीं आता है। सो आज हम Transmitter से रिसीवर को बाइंड करना सीखेंगे। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यह है बाइंड केबल। मैंने यहाँ पे रिसीवर से इसे कनेक्ट किया है। यहाँ पे लिखा हुआ है बी और वी सी सी। सो आपको यहीं पर इसे कनेक्ट करना होता है। Then यहाँ पे मैंने ESC का लीड वायर को चैनल नंबर वन में कनेक्ट किया है पावर सप्लाई के लिए। ऐसा ज़रूरी नहीं है आप channel number one two three four किसी में भी कनेक्ट कर सकते हो पावर सप्लाई के लिए। सो, चलिए अब हम ESC को पावर सप्लाई दे देते हैं बैटरी से। सो, आप यहाँ पे देख सकते हैं रिसीवर की जो एलईडी है वो ब्लिंक हो रही है फ्रेंड्स। अब हमें क्या करना है, अब हमें इस बाइंड बटन को प्रेस करके रखना है। Then हम पावर इसको दे देते हैं। सो, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमारा जो एलईडी है वो सॉलिड हो चुका है और यहाँ पे हमारा शो भी हो रहा है कि हमारा रिसीवर बाइंड हो चुका है सक्सेसफुली।